तो इस वक्त मैं दिल्ली के शाहीन बाग स्थित पीएफ़आई दफ्तर के बाहर मौजूद हूँ और किस तरह आज सुबह जब एनआईए की टीम यहाँ पर पहुँची तो दफ्तर को सील कर दिया गया है। ये तस्वीर आपको दिखाएँगे, लेकिन ये सबसे बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है और ये सामने आपको दफ्तर का वो गेट दिख रहा है जिसको सील किया गया है और बताया जा रहा है कि एनआईए, ईडी और साथ साथ स्टेट पुलिस यानी दिल्ली पुलिस की तरफ से ये तीनों मिलकर के ये जो बड़ी कार्रवाई हुई है उसका जीता जागता उदाहरण ये जो ताला जड़ा हुआ है ये आप इस वक्त देख सकते हैं। पीएफ़आई का ये राष्ट्रीय दफ्तर था यानी नेशनल ऑफिस था और यहाँ से ही बाकी राज्यों में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जाता था और आज सुबह तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है दिल्ली से। ये मैं आपको दिखा रही हूँ शाहीन बाग के जेड अपार्टमेंट के अंदर के पीएफ़आई दफ्तर की तस्वीर। ये जो गेट देख रहे हैं दरअसल इसी रास्ते से आ, जो यहाँ संगठन में जो काम करते थे वो हर दिन यहाँ पर आते थे और हर दिन ये दफ्तर खुलता था। एनआईए की टीम जब आज सुबह पहुंची यहाँ पर तो उस वक्त हालांकि देर रात यहाँ अंदर से कुछ कागजात जो है वो एनआईए की टीम को हाथ लगा है जिस पर जांच होनी बाकी है। किस तरह से टेरर फंडिंग में कितना बड़ा हाथ था, कौन-कौन इसका हिस्सा था, ये सब जांच का विषय है। लेकिन आपको मैं दूसरी तस्वीर दिखा सकूं, दरअसल ये आपको सामने जो गेट दिख रहा है इसमें फिलहाल ताला लगा हुआ और यहाँ ये दूसरा दफ्तर है। हालांकि यहाँ पर कपड़े का कारोबार होता है, यहाँ पर बाकी कर्मचारी हर दिन की तरह आते हैं और पीएफ़आई दफ्तर में भी ये आप तस्वीर देख रहे हैं और ये जो दफ्तर है कपड़े का यहाँ पर काम होता है, जाहिर सी बात है। और ये जो दूसरा गेट आप देख रहे हैं यहाँ पर पीएफ़आई का दफ्तर पिछले कई सालों से खुला हुआ था। हालांकि आज परवेज अहमद और उसके भाई और इसके अलावा एक और शख्स को यहाँ से उनके घर से गिरफ्तार किया गया है, यानी कि ये बड़ी कार्रवाई मानी जा रही है जो एनआईए की तरफ से आज सुबह की गई है। अपने सहयोगी आशीष सक्सेना के साथ निधिश्री, एबीपी न्यूज़, दिल्ली।